इस समय हमारे साथ अयोध्या के हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास जी हैं, आइए इनसे बातचीत करते हैं। अ, असद का encounter हो गया है, प्रदेश सरकार लगातार जो है वो माफियाओं को मुक्त करने की प्रदेश से बात कर रही है। लगातार विपक्षी पार्टियां इस encounter का विरोध भी कर रही हैं। अखिलेश यादव से लेकर ओवैसी तक उन्होंने इस encounter का विरोध जताया है।
विपक्षी मुद्दा विहीन है, विपक्षी को बात करना चाहिए चिकित्सा, शिक्षा, रोजगार पर, लेकिन विपक्षी जब रामचरितमानस जलाने की बात करे, जब सड़ी हुई जातिवादी मानसिकता से ग्रसित करके यह कहे कि हम शूद्र हैं, इस पर जब वो डिबेट करे, इस पर चर्चा करे, और कष्ट इस बात की होता है कि अपराधी अपराधी होता है, किसी मजहब का नहीं, किसी संप्रदाय के नहीं, किसी धर्म का नहीं। अगर अपराधी को किसी जाति से, किसी मजहब से, किसी संप्रदाय को जोड़ दिया जाए तो मुझको लगता है कि यह बहुत कष्ट वाली बात होती है। और मुझको लगता है कि लगातार यह प्रयास होना चाहिए कि प्रयास यह होना चाहिए कि जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में आ, सुशासन का राज है और उस राज्य में अपराधियों का सहयोग करना सबसे बड़ा अपराधी होता है, और अतीक के बेटे का encounter, अतीक का भी encounter होना चाहिए, इसलिए क्योंकि जिस प्रकार से लूट, हत्या, बलात्कार, फिरौती, आप समझ सकते हो कि आज अतीक को कितना तकलीफ हो रही होगी। वो सबसे बड़ा पापी होता है जिसके सामने में बेटा का मृत्यु हो, बाप के सामने में अगर बेटा मारा जाए, समझिए कि बहुत ही कष्टकारी होता है। और मुझको लगता है कि विपक्षी को तत्काल इस मुद्दे से हटकर तमाम ऐसे मुद्दे हैं उस पर बहस, उस पर चर्चा करना चाहिए, ना कि अतीक के ऊपर और अतीक के बेटे के ऊपर चर्चा करना चाहिए।
आज बाबा साहब की जयंती है, सभी दल जो है बाबा साहब की जयंती मना रहे हैं। ऐसे में अखिलेश यादव इंदौर के दौरे पे हैं और लगातार जो है वो दलित वोट बैंक को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए तमाम तरह की चीज़ें कर रहे हैं। रायबरेली में उन्होंने कांशीराम की प्रतिमा का अनावरण किया, कुछ विवादित नारे भी वहाँ लगे। आज वो मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं।
नहीं नहीं, देखिए, वही तो अखिलेश उद्दीन जी है ना, जिनके सरकार में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर मूर्ति तोड़ी जाती थी। वही तो अखिलेश जी है ना कि उनके सरकार में जिस प्रकार से एससीओ को पीटा जाता था, मारा जाता है था, प्रताड़ित की जाती थी, तो ये लोग तो शुद्ध रूप से कालेमी है, गिरगिट जैसे रंग बदलने का प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं। इनके शासन सत्ता सरकार में सभी ने देखा है। और बहन जी का गेस्ट हाउस कांड हर व्यक्ति जानता है, कौन जलाने की बात किया, किसने जलाने, किसने चीरहरण किया, तो ये सारा चीज़ जनता जानती है। और मुझको लगता है हिंदू जनमानस सरी हुई जातिवादी मानसिकता से दूर हटकर सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के साथ है और हिंदू जनमानस भारतीय जनता पार्टी के साथ है और रहेगी। और उत्तर प्रदेश ही नहीं, 2024 में पूरा देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी, सारे विपक्षी मुद्दा विहीन है, विपक्षी के पास मुद्दा है ही नहीं है, विपक्षी लूट में फंसा हुआ है, हत्या, हत्यारों की पैरवी करने में वो संलिप्त है। अगर नहीं संलिप्त होता तो क्यों इतना रोना धोना होता कि फलाने का बेटा मार दिया गया है, मुझको तकलीफ है। वो कहता कि वो अपराधी है इसलिए मारा गया। अपराधियों को अब भाई दंड तो मिलना ही चाहिए ना, उसका महिमा मंडन नहीं होनी चाहिए। इसके नाते बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को विनम्र श्रद्धांजलि और बाबा साहब ने शोषित, वंचित, दबे, कुचले की आवाज़ बनकर और एक मूर्त रूप में संविधान को दिया, जिस संविधान के बल पर देश और दुनिया में हिंदुस्तान के डंका बजती है, जिस संविधान के बल पर ही ऐसे अतीक जैसे गुंडे के ऊपर एफआईआर दर्ज हुआ, नहीं तो तीन तीन साल तक हत्या करने के बाद एफआईआर दर्ज नहीं होता था। इस पे कोई सवाल कभी नहीं किया। आज encounter हो गया तो सभी लोग कहने लग गए ऐसा ना ऐसा। इसके नाते मैं आभार व्यक्त करता हूं उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री को और मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को ढेर सारा साधुवाद देता हूं कि ऐसा मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को आपने दिया।
एक आखिरी सवाल कि लगातार अखिलेश यादव तीसरे मोर्चे की बात कर रहे हैं, वो तमाम जो क्षेत्रीय दल हैं देश भर के, वो कभी भी ममता बनर्जी से मिलने जाते हैं, बिहार के मुख्यमंत्री से मिलते हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री के मिलते हैं। आने वाले लोकसभा के लिए क्या तीसरे मोर्चे की ये जो पहल है वो सफल हो पाएगी?
ये चालीस चोर की पार्टी है और ये कुत्तों कुत्ते ऐसे भूखा करते हैं, बहुत झाँव झाँव किया करते हैं, सिर दहाड़ते हुए आगे बढ़ते हुए चला जाता है। विपक्षी ने अभी तय नहीं कर पाया कि प्रधानमंत्री कौन होगा और विपक्षी शुद्ध रूप से अपराध में व्यस्त है। आप देखिए कि बिहार में जिस प्रकार से अभी रामनवमी पे दंगे हुए, जिस प्रकार से बंगाल में जय श्री राम करने वाले को पीटा गया, जेलों में डाला गया, तो आप ऐसे सरकार बनाओगे क्या? ऐसे लोगों का समर्थन करोगे क्या? बहुसंख्यक समाज के देश में आप जय श्री राम नहीं कर सकते, वंदे मातरम नहीं कर सकते, भारत माता की नारा नहीं लगा सकते, आप रामनवमी नहीं मना सकते, आप होली नहीं मना सकते, आप हनुमान जन्मोत्सव नहीं मना सकते, उसके लिए मुसलमानों के परमिशन लेना पड़े और मुसलमानों के पैरोकारी करने वाला उन अपराधियों, उन राजनीतिक दलों से मेरा एक विनम्र सलाह है कि आप हिंदुओं के साथ खड़े होइए, नहीं तो हिंदू जिस प्रकार से एक चाय बेचने वाले को प्रधानमंत्री बना दिया, आने वाले भविष्य में एक गाय वाले को भी प्रधानमंत्री बना देगा, उस दिन दिक्कत हो जाएगा।
swamiprasadmaurya के लिए कोई संदेश आपके?
स्वामी प्रसाद मौर्य के लिए एक ही संदेश है कि सरी हुई जातिवादी मानसिकता से दूर हटो। आप जिस प्रकार से हिंदुओं को बांटने की साजिश करते हो, दम हो, दम हो, दम हो तो कुरान के कुरीति के बारे में बोल के दिखा दो, बहत्तर टुकड़े तुम्हारे हो जाएंगे। आए दिन रोज रामचरितमानस के बारे में तुम टीका टिप्पणी करते हो, हिंदुओं के बारे में टीका टिप्पणी करते हो, औकात हो स्वामी प्रसाद मौर्य, अगर तुम्हारे अंदर जरा सा भी अपने बाप के बेटे हो तो डंके की चोट पर मैं तुमको चैलेंज करता हूँ, कुरान के कुरीति के बारे में, हलाला के बारे में बोल कर दिखा दो, तुम्हारे बहत्तर टुकड़े हो जाएंगे। हम सहिष्णु हैं इसलिए बोलते हो, अब हम भी तुमको बकसने वाले नहीं है। जिस मोड़ पे मिलोगे उस मोड़ पे तुम ठोके जाओगे।
ये थे हमारे साथ अयोध्या के हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास जी, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ऐसे जो अधर्मी हैं उनके साथ यही होना चाहिए। आज असद का encounter हुआ है तो कल atiqahmed का भी encounter होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की सरकार लगातार जीरो टॉलरेंस की नीति की नीति के तहत काम कर रही है और प्रदेश के विकास के लिए लगातार लगी है। कैमरा पर्सन विजय के साथ मैं विवेक शाही, prime TV lucknow.